रख भरोसा वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। नमस्कार दोस्तों, हम हैं Creative Architects और स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आशा करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो में काफी खूबसूरत प्लान हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं। जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह है आज के प्लान का फ्रंट एलिवेशन। काफी खूबसूरत और मॉडर्न तरीके से हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। दोस्तों ये जो प्लान है हमने डिजाइन किया हुआ है हमारे क्लाइंट आकाश तोमर जी के लिए, जो कि रुड़की उत्तराखंड के रहने वाले हैं। बात करूं अगर इसके टोटल एरिया की तो 1350 स्क्वायर फीट में बना हुआ ये प्लॉट है। वहीं बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो 30 बाई 45 फीट की आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो जरूर देख लीजिए, क्या पता कौन सा घर आपके सपनों का घर हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं इस प्लान के अंदर आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। दोस्तों यह है आपकी मेन एंट्री। यहाँ से जैसे ही आप अंदर एंटर करते हो आपको देखने को मिलता है पार्किंग एरिया। 20 बाई 17 फीट की हमने पार्किंग रखी हुई है, तो आपकी दो कारें आसानी से यहाँ पर पार्क हो जाएगी और दो तीन बाइक भी आप आसानी से इसमें पार्क कर सकते हो। यह है दोस्तों आपकी मेन एंट्री। यहाँ से जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं आपको देखने को मिलता है ड्राइंग रूम। दोस्तों जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह है आपका ड्राइंग रूम। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो सवा ग्यारह बाई सवा ग्यारह फीट का ये आपको देखने को मिल जाता है। सामने टीवी यूनिट आप देख ही पा रहे होंगे। इससे जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे आपको देखने को मिलेगा डाइनिंग हॉल और उसी के जस्ट सामने हमने पूजा घर रखा हुआ है। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की, साढ़े पाँच बाई तीन फीट की आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों अब मैं लेकर चलता हूं आपको वॉशरूम की ओर। जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह है आपका वॉशरूम का एरिया। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो साढ़े चार बाई सवा आठ फीट की हमने रखी हुई है और वेंटिलेशन के लिए इसमें विंडो भी दी हुई है। दोस्तों जो हमारे क्लाइंट हैं उनकी रिक्वायरमेंट थी कि उन्हें नीचे का ग्राउंड फ्लोर जो है वो रेंट के पर्पज़ के लिए चाहिए था और ऊपर उन्हें खुद रहना था, तो उन्हीं की रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने ये डिज़ाइन किया हुआ है। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आने वाली है। दोस्तों यह है आपका बेडरूम, बेडरूम नंबर वन। जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, तेरह बाई बारह फीट का एक बेडरूम है। काफ़ी स्पेशियस बेडरूम है, सिटिंग भी आप सामने देख ही पा रहे होंगे। बाकी इसमें काफ़ी बड़ी वार्डरोब भी आपको देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये था जो रेंट के हिसाब से था। बाकी वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर काफ़ी बड़ी विंडोज़ भी दी हुई है और इसे वेंटिलेशन पीछे के सेटबैक से प्राप्त होगा। इसी के जस्ट बगल में दोस्तों हमने रखा हुआ है किचन। जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, साढ़े आठ बाई साढ़े आठ फीट का एक किचन रखा हुआ है, तो स्पेस की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। और यहाँ से जैसे आप आगे एक्सेस करते हो आपकी एंट्री होती है रियर सेटबैक के एरिया में। फोर फीट वाइड ये हमने छोड़ा हुआ है अच्छे वेंटिलेशन के लिए। आप चाहो तो यहाँ पर गार्डनिंग भी कर सकते हो।
अब मैं लेकर चलूंगा आपको सर्वेंट रूम की ओर, जो कि हमारे क्लाइंट की स्पेशल रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने बनाया हुआ है। सामने जो आप एंट्रीज देख पा रहे होंगे, इसी में एक एंट्री है आपके सर्वेंट रूम की। यह है दोस्तों आपका सर्वेंट रूम, सवा नौ बाई पौने नौ फीट का हमने रखा हुआ है और दोस्तों इसी में हमने एक अटैच्ड वॉशरूम भी दिया हुआ है। इसी के जस्ट बगल से आप एक्सेस कर पाओगे अपना फर्स्ट फ्लोर की ओर, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। दोस्तों सामने जो आप एंट्री देख पा रहे हो, इस एंट्री से जैसे आप आगे बढ़ते हैं आपको देखने को मिलेगी स्टेयर्स का एरिया। दोस्तों नीचे यहाँ पर थोड़ा एरिया छोड़ा हुआ है, आप चाहो तो स्टोरेज भी कर सकते हो। बाकी स्टेयर्स पे हमने मार्बल लगाया हुआ है और उसी के साथ हमने स्टील रेलिंग भी दी हुई है। सामने ग्लेजिंग आप देख ही पा रहे होंगे ताकि अच्छी लाइटिंग आपके घर को मिल सके। यह है आपका फर्स्ट फ्लोर। यहाँ से जैसे आप अंदर एंटर करते हो, सबसे पहले हमने रखा हुआ है दोस्तों एक कॉमन वॉशरूम। दोस्तों बात करूँ अगर इसकी डायमेंशंस की तो चार बाय नौ फीट का यह आपको देखने को मिल जाता है। वॉशरूम का एरिया हमने सेपरेट रखा हुआ है। अगर आपको जस्ट हाथ धोने के पर्पस के लिए इसे इस्तेमाल करना हो तो आप वैनिटी से हाथ भी धो सकते हो। यहाँ से जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं आपको देखने को मिलता है ड्राइंग रूम। उससे पहले मैं आपको एक बार बालकनी दिखा दूं। दोस्तों जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह आपकी बालकनी का एरिया साढ़े तीन फीट वाइड आपको बालकनी यहाँ पर देखने को मिल जाती है और ये बालकनी में एक्सेस आप अपने ड्राइंग रूम से ही कर पाओगे। यह है आपका ड्राइंग रूम, 16 बाई 15 फीट का ये हमने रखा हुआ है। 10-12 मेहमान यहाँ पर आसानी से बैठ सकते हैं। सामने टीवी यूनिट आप देख ही पा रहे होंगे। दोस्तों यहाँ से जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं आपको देखने को मिलती है स्टेयर्स का एरिया, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। अब मैं लेकर चलता हूं आपको स्टोर की ओर। यह है दोस्तों आपका स्टोर रूम, साढ़े पाँच बाई सवा पाँच फीट का ये हमने रखा हुआ है और इसी के जस्ट बगल में हमने एक पूजा घर भी दिया हुआ है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यह है आपका पूजा घर का एरिया, साढ़े पाँच बाई पौने छः फीट का ये हमने रखा हुआ है। बाकी यहाँ पर हमने डाइनिंग टेबल भी प्लेस कर कर दिखाई हुई है। अब मैं लेकर चलता हूँ आपको बेडरूम की ओर। दोस्तों यह है आपका बेडरूम नंबर टू, तेरह बाई बारह फीट का ये आपको देखने को मिल जाता है। काफ़ी स्पेशियस ये बेडरूम है और इसी में आपको ड्रेस प्लस वॉशरूम भी अटैच देखने को मिल जाता है। यह है आपका वॉशरूम का एरिया। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो सवा नौ बाय साढ़े चार फीट का ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें भी स्पेस की कोई समस्या नहीं होने वाली है। दोस्तों अब मैं आपको फटाफट से एक बार किचन भी दिखा देता हूँ। बाकी काफ़ी वेंटिलेटेड आपको ये रूम्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं।
इसी के जस्ट बगल में हमने किचन दी हुई है, ओपन किचन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। यह है दोस्तों आपकी किचन का एरिया, सेम साढ़े आठ बाई साढ़े आठ फीट का ये हमने रखा हुआ है। और इसी के बाद दोस्तों एक बालकनी भी दी हुई है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यह है आपकी बालकनी, यहाँ से आप एक्सेस कर पाओगे अपनी बालकनी की ओर। साढ़े चार फीट वाइड हमने बालकनी रखी हुई है। दोस्तों यह है आपकी स्टेयर्स। अब मैं लेकर चलता हूँ आपको सेकंड फ्लोर की ओर। तीन फीट वाइड आपको स्टेयर्स देखने को मिल जाती हैं। सेम हमने दोस्तों इसमें मटेरियल लगाया हुआ है। अब मैं लेकर चलूँगा आपको बेडरूम नंबर थ्री की ओर। जैसे आप स्टेयर से ऊपर आते हो वहीं से आपकी एक्सेस होगी बेडरूम नंबर थ्री में। सोलह बाय साढ़े ग्यारह फीट का ये आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें भी हमने ड्रेस प्लस वॉशरूम अटैच दिया हुआ है। दोस्तों यह आपका ड्रेस का एरिया और यहीं से आप एक्सेस कर पाओगे अपने वॉशरूम में। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो साढ़े आठ बाई चार फीट की आपको देखने को मिल जाती है। बाकी वेंटिलेशन के लिए हमने विंडो भी इसमें दी हुई है। तो वेंटिलेशन की दोस्तों इस प्लान के अंदर कोई भी समस्या आपको नहीं होने वाली है। अब मैं लेकर चलूंगा दोस्तों आपको बेडरूम नंबर फोर की ओर, जो कि है सेकंड फ्लोर का बेडरूम नंबर टू। यह है दोस्तों इसकी एंट्रेंस। यहाँ से जैसे ही आप अंदर एंटर करोगे आपको देखने को मिलेगा काफ़ी खूबसूरत सा बेडरूम। बात करूँ अगर इसकी डायमेंशंस की तो तेरह बाई बारह फीट का ये आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें भी हमने ड्रेस प्लस वॉशरूम अटैच दी हुई है, वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। दोस्तों यह है आपका ड्रेस का एरिया और इसी के आगे आपका वॉशरूम का एरिया हमने रखा हुआ है, जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अभी तक काफ़ी पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। इस रूम के अंदर हमने बालकनी भी दी हुई है, वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यह है दोस्तों आपकी बालकनी का एरिया। यहाँ से आप बालकनी में एक्सेस कर पाओगे। बाकी इसी के जस्ट सामने हमने रखा हुआ है ड्राइंग रूम। काफ़ी खूबसूरत और मॉडर्न तरीके से हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। बात करूं अगर इसकी डायमेंशंस की तो आपको 16 बाय 15 फीट की डायमेंशंस यहाँ पर देखने को मिल जाती है। बाकी सामने जो आप डोर देख पा रहे हो, यहाँ से ही एक्सेस आप कर पाओगे अपना डायरेक्ट ओपन टेरेस की ओर। दोस्तों इस टेरेस का एरिया हमने पौने दस बाय आठ फीट का रखा हुआ है और सामने से देखने में ये कुछ ऐसा लगेगा। तो दोस्तों ये था आपका सेकंड फ्लोर का प्लान। अब मैं लेकर चलता हूँ आपको टेरेस की ओर। सेम वहीं से आपको स्टेयर्स देखने को मिल जाती हैं। तो चलिए एक बार आपको मैं टेरेस भी दिखा देता हूँ।
यहाँ से जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं आपको एक डोर देखने को मिलेगा, वहाँ से बाहर निकलते ही आपको एक टेरेस देखने को मिल जाएगा। बाकी फ़िलहाल हमने ये खाली छोड़ा हुआ है, आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं। दोस्तों मुझे पूरी आशा है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।